नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको jeth mahine ki chauth ki kahani सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान गणेश की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। सतयुग में सौ यज्ञ करने वाले एक पृथु नामक राजा हुए। उनके राज्य में दयादेव नामक एक ब्राह्मण रहते थे। वे वेदों में निपुण थे। उन ब्राह्मण के चार पुत्र थे। पिता ने अपने पुत्रों का विवाह गृह सूत्र के वैदिक विधान से कर दिया। उन चार बहुओं में बड़ी बहू अपनी सास से कहने लगी, हे सासू माँ, मैं बचपन से ही संकटनाशक गणेश चतुर्थी का व्रत करती आई हूँ। मैंने पितृगृह में भी इस शुभदायक व्रत को किया है। अतः हे माँ, आप मुझे यहाँ व्रत अनुष्ठान करने की अनुमति प्रदान करें। अपनी बहू की बात सुनकर उसके ससुर ने कहा, बहू, तुम सभी बहुओं में श्रेष्ठ और बड़ी हो, तुम्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं है। ऐसी स्थिति में तुम किस लिए व्रत करना चाहती हो? अभी तुम्हारा समय उपभोग करने का है। ये गणेश जी कौन है, फिर तुम्हें करना ही क्या है? कुछ समय बाद बड़ी बहू गर्भवती हुई और दस महीने के बाद उसने एक सुंदर बालक को जन्म दिया। उसकी सास बहू को बार-बार व्रत करने के लिए मना करती रही और व्रत छोड़ने के लिए बहू को बाध्य कर दिया। व्रत भंग होने के फलस्वरूप गणेश जी कुछ दिनों में कुपित हो गए। बड़ी बहू का पुत्र विवाह योग्य हो गया। उसका विवाह होने लगा। उसके पुत्र के फेरों के समय गणेश जी ने उसके पुत्र का अपहरण कर लिया। इस अनहोनी घटना ने मंडप में खलबली मचा दी। सब लोग व्याकुल होकर कहने लगे, लड़का कहाँ गया, किसने अपहरण कर लिया? बारातियों द्वारा ऐसा समाचार पाकर उसकी माता अपने ससुर दयादेव से रो रो कर कहने लगी, हे ससुर जी, आपने मेरे गणेश चतुर्थी का व्रत छुड़वा दिया, जिसके परिणाम स्वरूप ही मेरा पुत्र गायब हो गया है। अपनी पुत्र वधू के मुख से ऐसी बात सुनकर ब्राह्मण बहुत दुखी हुए। साथ ही पुत्र वधू भी दुखी हुई। पति के लिए दुखी पुत्र वधू प्रति माह संकटनाशन चतुर्थी का व्रत करने लगी।
एक समय की बात है कि एक वेदज्ञ और दुर्बल ब्राह्मण भिक्षाटन के लिए बड़ी बहू की बहू के घर आए। ब्राह्मण ने कहा, हे बेटी, मुझे भिक्षा स्वरूप इतना भोजन दे दो कि मेरी क्षुधा शांत हो जाए। उस ब्राह्मण की बात सुनकर उस धर्मपरायण कन्या ने उस ब्राह्मण का विधिवत पूजन किया। भक्तिपूर्वक भोजन कराने के बाद उसने ब्राह्मण को वस्त्र आदि दिए। कन्या की सेवा से संतुष्ट होकर ब्राह्मण कहने लगे, हे बेटी, हम तुम पर प्रसन्न हैं। तुम अपनी इच्छा के अनुकूल मुझसे वरदान प्राप्त कर लो। मैं ब्राह्मण भेषधारी गणेश हूँ। ब्राह्मण की बात सुनकर कन्या हाथ जोड़कर निवेदन करने लगी, हे विघ्नेश्वर, यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे मेरे पति के दर्शन करा दीजिए। कन्या की बात सुनकर गणेश जी ने उससे कहा, हे बेटी, तुम बहुत सुंदर विचार वाली हो। जो तुम चाहती हो वही होगा। तुम्हारा पति शीघ्र ही आएगा। कन्या को इस प्रकार वरदान देकर गणेश जी वहां से अंतर्ध्यान हो गए। उसी समय सोम शर्मा नामक ब्राह्मण एक वन में से उस दिव्य बालक को नगर में ले आए। अपने पौत्र को देखकर दयादेव ब्राह्मण बहुत प्रसन्न हुए। बालक की माता के हर्ष की तो सीमा ही न रही, साथ ही संपूर्ण नगरवासी भी खुश हुए। बालक की माता ने पुत्र को छाती से लगा लिया और कहने लगी कि गणेश जी के प्रसाद से ही मैंने खोए हुए पुत्र को प्राप्त किया है। फिर से मंडप का निर्माण करके विधि पूर्वक वैवाहिक कार्य संपन्न किया गया। वह भाग्यशाली कन्या अपने पति को पाकर धन्य हो गई। ज्येष्ठ मास के चतुर्थी मनुष्यों के मनोरथ को पूर्ण करती है। जो व्यक्ति इस व्रत एवं पूजन को करेंगे उनकी संपूर्ण इच्छाएं पूर्ण होंगी। जय हो भगवान गणेश की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।